आज हम बनाएंगे ये अलग से टाइप का एक ऐसा Pizza जिसे बनाने के लिए ना तो आपको Pizza Base घर पर बनाना है, ना ही मार्केट से लाना पड़ेगा। बट फिर भी ये Pizza इतना टेस्टी, चीज़ी और क्रिस्पी बनता है और साथ में ना ये हेल्दी भी रहेगा। बच्चों को, बड़ों को आप बिना सोचे इस Pizza को खिला सकते हैं, ये सबको पसंद भी आएगा और गिल्ट फ्री भी रहेगा। तो ज़रूर ट्राई करिएगा इस Pizza Recipe को। तो इस Pizza को बनाने के लिए Pizza Base जो रहेगा वो होगा पनीर। सुनने में थोड़ा सा अटपटा लग रहा होगा, बट आज हम पनीर के साथ ये Pizza Base बनाएंगे और Pizza बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा और साथ में हेल्दी और प्रोटीन रिच होगा। तो इसके लिए मैंने पहले 200 ग्राम का पनीर का ये क्यूब लिया है। इसकी थिकनेस थोड़ी सी ज़्यादा है तो पहले मैं इसको सेंटर से कट करके इस तरह से दो स्लाइसेस में कट कर रही हूँ और फिर मैं इसे कट कर रही हूँ इस तरह से चार टुकड़ों में, यानी कि 200 ग्राम पनीर से मैंने निकाल ली है ये आठ स्लाइसेस पनीर की। और इसकी थिकनेस जो मैंने रखी है वो आप देख रहे हो कि इस तरह की है। आप थोड़ा सा पतला पीस भी रख सकते हो, थोड़ा इससे मोटा भी रख सकते हो, जैसे भी आपको पसंद हो वैसे आप बना सकते हैं। तो अब इस Pizza Base को सबसे पहले तैयार कर लेना है। तो उसके लिए ना हमें इस पनीर को कोट करेंगे एक स्लरी में, जिसके लिए बोल में डालेंगे तीन बड़े चम्मच जितना Maida और दो बड़े चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर नहीं है तो सिर्फ मैदे से भी काम चल जाएगा। और इसके बाद अब हम इसमें सीजनिंग ऐड कर लेंगे। तो तीन चौथाई छोटा चम्मच या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है। एक छोटा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे थोड़ा सा कलर आ जाएगा हमारी स्लरी में। और साथ में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जितना ऑरिगेनो, आधा छोटा चम्मच मैं चाट मसाला भी ऐड कर रही हूँ चटपटे फ्लेवर के लिए, और एक छोटा चम्मच डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, मैंने इसे कद्दूकस करके लिया है। इसे थोड़ा मिक्स करेंगे और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका एक थिक सा घोल बना लेंगे। तो मैंने इसे मिक्स कर लिया है और बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख रहे हो कि ये थिक है, एकदम अच्छे से कोटिंग कंसिस्टेंसी है। तो इस तरीके का बैटर रखेंगे ताकि ये पनीर को अच्छे से कोट कर ले। अच्छा, इसके बाद अब पनीर को हम क्रिस्पी बनाएंगे क्योंकि मुझे क्रिस्पी Pizza Base पसंद है। तो इसके लिए मैंने लिए हैं यहाँ पर ये कॉर्नफ्लेक्स। ये नॉर्मल रेगुलर कॉर्नफ्लेक्स हैं जो हम नाश्ते में यूज़ करते हैं। इसको हाथों से थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लेक्स नहीं है तो आप इसकी जगह ब्रेड क्रम्स ले सकते हैं, या फिर कुरकुरे या लेस जो होते हैं ना, जो हम सब खाते हैं, उसको भी बस हाथ थोड़ा थोड़ा क्रश करिए और उससे कोट कर लीजिएगा, वो भी बहुत क्रिस्पी बनता है। तो बस ये कॉर्नफ्लेक्स भी तैयार हो गए हैं, स्लरी भी तैयार है। अब इन दोनों चीज़ों में हम सबसे पहले अपनी इन Pizza को, सॉरी, <laughs> इस पनीर को कोट कर लेंगे। तो एक एक क्यूब लेते जाएंगे और इसको पहले इस स्लरी में अच्छे से कोट कर लेना है और फिर इसे डालेंगे अपने इस कॉर्नफ्लेक्स वाले बोल में और इसके साथ इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। अच्छा, कॉर्नफ्लेक्स थोड़े थोड़े करके ही लीजिएगा क्योंकि जैसे जैसे आप गीले पीस डालते रहते हो ना, ये गीले हो जाते हैं। तो बस सूखे हाथों से इसे अच्छे से कोट कर लेना है और हमारा ये एक Pizza Base तैयार हो गया है। इसी तरह से बाकी के सारी पनीर स्लाइसेस को हम कोट कर लेंगे।
तो मैंने ना अभी सिर्फ पाँच स्लाइसेस को ही इस तरह से कोट किया है, बाकी की तीन स्लाइसेस मैंने रख ली हैं क्योंकि जब मेरे हस्बैंड ऑफिस से दोपहर में लंच में आएंगे ना तो मैं उनके लिए गर्मा गर्म फ्रेश बनाऊंगी। तो अभी के लिए फ़िलहाल पाँच पीसेस किए हैं। अब इन पनीर के पीसेस को ना हम थोड़ा सा पका लेंगे। आपके पास अगर एयर फ्रायर है तो आप उसे एयर फ्रायर में पकाइए, और भी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे और बहुत अच्छे से क्रिस्पी बन जाएंगे। हाँ नहीं है तो आप इसे डीप फ्राई कर सकते हो या फिर इस तरह से ना पैन में बस थोड़ा सा तेल गरम करो और फिर इसमें रख दो ये पनीर की स्लाइसेस और इसे दोनों तरफ से हल्का हल्का सा सेक लेना है जब तक कि ये पूरा अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। तो बस इस तरह से एक साइड पर सेकने के बाद पलट लेंगे। अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया इसके नीचे की साइड पे। इसी तरह से दूसरी साइड पर सेक लेंगे। किसी भी तरह से आप इसे बनाइए, एयर फ्राई, डीप फ्राई या इस तरह से शैलो फ्राई, ये हर तरह से एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनेगा। तो बस हमारे ये पनीर स्लाइसेस यानी कि Pizza Base तैयार हो गया है। आप देख रहे हो कि देखने में ही कितना अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर है और पूरा अच्छे से क्रिस्पी हो गया है ये। तो बस ये सारी पनीर की स्लाइसेस एकदम क्रिस्पी हो गई हैं और इसी के साथ तैयार हो गया हमारा आज का ये Pizza का Pizza Base. इस तरह से कॉर्नफ्लेक्स की वजह से ना ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। अच्छा, Pizza Base तो बन गया है, अब हमें Pizza बनाना है, जिसके लिए Oven या फिर कढ़ाई, जिसमें भी आप अपने Pizza को बेक करोगे उसे रख देंगे तैयार होने के लिए। तो मैं कढ़ाई में बेक करके दिखा रही हूँ आपको, जिसके लिए बस एक मोटे तले की कढ़ाई में नमक डालो और एक स्टैंड रख के इसको ऊपर से ढक दो और मीडियम फ्लेम के ऊपर इसे 10 मिनट तक अच्छे से गर्म करना है। जैसे हम Oven को प्री हीट करेंगे 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए। आ, इसके बाद अब ये जो Pizza Base यानी कि पनीर स्लाइसेस आ गई हैं, इसके ऊपर हम अपनी Pizza को असेंबल करेंगे। जैसे भी आपको अपना Pizza पसंद है ना, वैसे आप इसे बना सकते हैं। मैं इसके ऊपर सबसे पहले लगा रही हूँ अपनी मनपसंद Pizza सॉस और फिर इसके ऊपर डाल देंगे बहुत सारा मोज़रेला चीज़ यानी कि Pizza चीज़। वैसे आपको कम चीज़ वाला Pizza पसंद है या सिर्फ चीज़ वाला Pizza पसंद है, मुझे बताना वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। आ, इसके ऊपर अब डालेंगे अपनी फेवरेट टॉपिंग्स। मैंने डाला प्याज, टमाटर, इसके बीज को निकाल दिया था, शिमला मिर्च, कॉर्न्स और थोड़े से ऑलिव्स थे मेरे पास, मैंने ये टॉपिंग्स दी हैं। आप अपनी मनपसंद कोई भी टॉपिंग ले लीजिएगा और फिर इसके ऊपर भी थोड़ा सा और चीज़ डाल देंगे। फिर एंड में स्प्रिंकल करेंगे ऑरिगेनो और रेड चिली फ्लेक्स। तो बस Pizza तो असेंबल हो गया है। अब इसे बेक किस में करना है, तो उसके लिए मैंने ली है ये नॉर्मल सी स्टील की प्लेट जो हम रूटीन में घर में खाना खाने के लिए यूज़ करते हैं। इसे बस ऑयल से या बटर से ग्रीस कर लो। मैंने ऑयल से ग्रीस किया और फिर इसमें बटर पेपर लगा के इसे ग्रीस कर लेंगे तो हमारा ये मोल्ड भी तैयार हो गया है। आप कोई Pizza प्लेट भी ले सकते हैं। तो बस अब इस तैयार पनीर स्लाइसेस को हम रख देंगे इस तैयार की हुई प्लेट में और इतनी देर में हमारी कढ़ाई भी अब अच्छे से गर्म हो चुकी है, तो ये प्लेट इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के अब हम इसे बेक करेंगे मीडियम फ्लेम के ऊपर तकरीबन सात से आठ मिनट तक या तब तक जब तक कि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। और Oven के लिए प्री हीटेड Oven में आपको 180 डिग्री पर पाँच छः मिनट तक इसको बेक करना है या तब तक जब तक कि चीज़ मेल्ट हो जाए। तो इसे रखे हुए मुझे तकरीबन आठ मिनट हुए हैं और अब आप देख रहे हो कि चीज़ कितना अच्छे से मेल्ट हो गया है और कितना यमी लग रहा है ना ये देखने में। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये Pizza. इसमें नीचे का Pizza Base एकदम क्रिस्पी और ऊपर से ये चीज़ और टॉपिंग्स। तो बस तैयार हो गया हमारा ये चीज़ी क्रिस्पी सा Pizza और वो भी बिना किसी Pizza Base के।
तो अब इसे गर्मा गर्म सर्व करो, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा आपको। और सच मानिए ये वाला Pizza खाने के बाद ना आपको वो Pizza Base वाला Pizza बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। और आजकल के एफ सी में भी ऐसा ही कोई नया वाला स्टाइल का Pizza चला है, जिस जिसको भी पता है ना फटाफट से कमेंट सेक्शन में बताओ मुझे। और मेरी ये वाली रेसिपी तो ज़रूर ट्राई करिएगा और Instagram पे मेरे साथ पिक्चर शेयर करिएगा। और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को Subscribe करना ना भूलें।